ये ये मुसलमान की दुकान है, ये हिंदू की दुकान है। आप हिंदू को क्या समझ रहे हैं? कुछ लोग हिंदू होते हुए भी तिलक तो लगा लें, लेकिन मदिरा भी पी लें, मीट का प्रयोग भी कर लें।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Hindustan 24 पर और मैं आप सबके साथ विपिन चौधरी। कांवड़ यात्रा पर योगी सरकार के एक फरमान की इस समय काफ़ी चर्चाएं हैं और कुछ लोग उस पर अपनी कड़ी प्रतिक्रिया भी दे रहे हैं। योगी सरकार ने अभी फरमान जारी किया है कि कांवड़ यात्रा के दौरान कांवड़ मार्ग पर जितने भी ढाबे, रेस्टोरेंट, ठेली रेहड़ियां हैं, सबको नेम प्लेट लगानी होगी, यानी उनके मालिक का नाम लिखना होगा। और इसके पीछे तर्क ये दिया है कि कांवड़ यात्रा के दौरान जो कांवड़िए होते हैं उन्हें ये पता चल जाए कि ये दुकान हिंदू की है या फिर मुस्लिम की है, क्योंकि कई बार इस प्रकार की घटनाएं हो चुकी हैं, कई बार झगड़े फसाद हो चुके हैं। आज इस पूरे प्रकरण पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ चौधरी राजकुमार घाटेटा जी मौजूद हैं। राजकुमार जी, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका Hindustan 24 पर।
विपिन जी धन्यवाद आपका बहुत बहुत और आपके चैनल का भी धन्यवाद।
योगी सरकार का जो फैसला है उस पर कुछ लोग सवाल उठा रहे हैं, आपके हिसाब से फैसला सही है या फिर इसमें कुछ त्रुटि है, क्या आपने महसूस किया?
देखिए विपिन जी, जहां तक इस आदेश की बात है, जो आदेश प्रदेश गवर्नमेंट ने जारी किया है, इस पे ये एक हमारा ऐसा पवित्र महीना आता है कावड़ का कि इसमें भारत का क्या विदेश तक के लोग आते हैं और ये जो मार्ग इनके तय होते हैं, मार्ग ज़्यादातर तय हो जाते हैं, वैसे निकल तो छोटे मोटे रूटों से भी जाते हैं, लेकिन हर जगह जैसा रूट है, बहुत बड़े बड़े रूट हैं, उन रूटों पे जो भंडारे लगते हैं या दुकानें लगती हैं या होटल पड़ते हैं या फल फ्रूट्स की दुकानें होती हैं, उनमें जहां तक नेम प्लेट की बात है, ये देखो किसी भी आधार पे अच्छी नहीं है, क्योंकि इससे एक नफरत का माहौल पैदा होता है और नफरत कभी भी गवर्नमेंट के थ्रू या सामाजिक संगठनों के थ्रू नफरत फैलाने का काम नहीं होना चाहिए। तो मेरे हिसाब से जहां तक नेम प्लेट की बात है, अभी मैं अगर आपसे हिंदू ढाबों की बात कर लूं या हिंदू दुकानों की बात कर लूं, देखिए कुछ लोग हिंदुओं में भी ज्यादा संख्या में मिल जाएंगे आपको जो शराब का भी सेवन कर लें और मीट मदिरा का भी सेवन कर लें भाई साहब। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि नेम प्लेट जहां तक देखिए वहां हिंदुओं की भी टाल लगती है और वहां मुसलमानों की भी टाल लगती है। अब मैं अगर मुसलमान की इस पर बात करूं तो मैं मुसलमानों को देख रहा, हम भी गए, हम कावड़ लेके तो गए नहीं, लेकिन वैसे चले जाएं, हम haridwar भी ऋषिकेश भी नहाने चले जाएं, तो इस महीने में यहाँ से लेके कैलाशपुर से और ये आपकी गागल लेडी में भी है और आगे भी कितने ही मुसलमान भाई कावड़ यात्रियों के लिए गर्म पानी भी यूज करते हैं, गर्म पानी से उनके पैर भी धोते हैं, उनकी सेवा भी करते हैं और भाई साहब भंडारे भी देते हैं। तो देखिए वो भी मुस्लिम है। अब भाई साहब अगर उन पे ऐसी बात उनके दिमाग में घुसेगी तो उनकी आत्मा आहत होगी, आहत होंगी या नहीं होंगी? जब कोई आदमी काम तो अच्छा कर रहा, अगर हमारे धर्म को या हमारे त्योहारों को कोई सम्मान देने का काम करें और हम उससे नफरत की तौर पे देखें उसको, तो देखिए उसका रीजन गलत जाता है। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि एक बात इसी बात से मैं जोड़ के चलूं, जहां तक मुसलमान की बात होगी, ये मुसलमान को चिन्हित तो किया जा रहा है इसमें, इस बयान के द्वारा मुसलमान को तो चिन्हित किया जाए इस आदेश के द्वारा कि भाई मुसलमानों के ढाबे हैं, मुसलमानों की टाल है, मुसलमानों की ये फलों की दुकानें हैं, या भिन्न भिन्न प्रकार की कोई भी बात हो। देखिए इसमें एक तो सुझाव हो सके, एक सुझाव तो इसमें होना चाहिए यो गवर्नमेंट की तरफ से भी कि उस रूट पे कहीं भी मीट की और मदिरा की दुकान नहीं होनी चाहिए जब तक कांवड़ यात्रा चले। ये तो गवर्नमेंट का फैसला है, सही सत्यता सही, सौ परसेंट सही। लेकिन जहां तक ये बात है, इसमें तो देखिए दूसरे धर्म के लोगों के बीच में एक नफरत पैदा होगी और नफरत पैदा नहीं करनी चाहिए। देखिए इसी बात पर मैं एक बात और भी बता रहा भाई साहब, चाहे इस बात का कोई बुरा भी मान जा, कि एक तो दुकान लगाते हैं नफरतों की, एक दुकान लगाते हैं मोहब्बत की। तो जहां तक मोहब्बत का प्रसाद बटेगा, देखिए वहां जन समुदाय ज्यादा इकट्ठा होगा। जहां नफरत की दुकान आप लगाओगे तो वहां रीजन कुछ और जाएगा। अगर झगड़े भी ना होता हो तो भी झगड़े हो जाए, क्योंकि लोगों के मन में खुराफात आ जा। तो ऐसा मेरे हिसाब से, मेरी सोच के हिसाब से, मैं नहीं कह सकता मैं कितना सही हूं कितना गलत हूं, लेकिन ये बयान, ये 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 आदेश बिल्कुल गलत है।
इसके पीछे तर्क ये है कि कांवड़ यात्रा के दौरान कई बार ऐसी स्थिति बनी है कि कांवड़ियों ने कहीं पर भोजन ग्रहण कर लिया तो वहाँ पर पता चला कि ढाबा तो मुस्लिम का था, तो कांवड़िए कहते हैं कि ये तो जल खंडित हो गया, यात्रा हमारी खंडित हो गई, तो उसके बाद फिर बवाल मचता है। तो सुरक्षा की दृष्टि से ये फैसला लिया गया है।
देखिए जहां तक इस बात की बात है कि भाई उनके ढाबे हैं, वहां खाना खा लिया, ये बात कह रहे हैं ना। अब जहां तक मुस्लिम समुदाय की बात है, ज्यादातर कावड़ बनाने वाले मुस्लिम समुदाय के लोग हैं। ज्यादातर ये ये आपके सहारनपुर में वुड कार्विंग का काम होता है, उसमें अभी देख लियो आप सड़कों पर जाकर के मंडी थाने के इर्द गिर्द चिलकाने अड्डे की तरफ या इधर राय वाले की तरफ, वहां सौ फीसदी दुकानों पे मुसलमानों की मंदिर बने रखे। उन्हें कौन बना रहा भाई साहब? वो भी तो मुस्लिम बना रहे हैं। और भाई साहब जहां तक ये हमारी जो हमारे भगवानों की तस्वीर बनाई जाती है, वहां भी मुस्लिम कारीगर हैं। और देखिए एक बात और बता रहा मैं आपको, नहीं एक पत्थर पर कोई लाख चोट मार करके, करोड़ों चोट मार करके एक भगवान तैयार होता है। जब वो अपने असली रूप में आती है ना वो तस्वीर, तब वो पूजने योग्य होती है। तो उसको कौन करा, उस पर टुक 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 करोड़ों पत्थर, करोड़ों थवड़े की चोट लगती है भाई साहब, तब वो ईश्वर का रूप लेता है। तो उसे भी मुस्लिम मुस्लिम समुदाय के लोग बना रहे हैं। अब एक बात मैं और आपसे नई बात करनी चाह रहा, अगर यहाँ मुस्लिम के ढाबे से या मुसलमान की भाई फलों की दुकान से या चाय की दुकान से ये नफरत वाली बात पैदा हो सके, तो अगर किसी व्यक्ति का हिंदू धर्म के व्यक्ति का एक्सीडेंट हो जा या कोई भयंकर बीमारी से जूझ रहा हो और उसे खून की आवश्यकता हो, तो क्या उस खून की बोतल आप लोगे? क्या उस पर लिखा, उस पर भी आप पूछोगे कि ये ये जरीब का खून है या ये रामचंद्र का खून है? उस पर तो कोई भी नहीं पूछता। उससे तो एक आ जाके जिंदगी बच जा, ये खून किसी का भी हो, चाहे वो मुसलमान का हो, चाहे वो वाल्मीकि का हो, चाहे किसी का भी हो, वहां तो कोई नहीं पूछता भाई साहब। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि जब मुसलमान इस देश की जो लड़ाइयां लड़ी, देश की भी लड़ाइयां लड़ी, देश की आजादी की भी लड़ाइयां लड़ी, जब उसमें शामिल रहे, आपकी शादी ब्याहों में, दुखों में, दर्दों में शामिल रहते हैं, तो इस बयान का कोई औचित्य नहीं बैठता। ये तो बिना मतलब की बातें हैं भाई साहब। ऐसी बात तो कभी फैलानी नहीं चाहिए और ना इस तरह के आदेश पारित होने चाहिए। मेरे हिसाब से सलाह के तौर पर कह रहा मैं, कोई भाई रोक तो सकता नहीं किसी को।
मुस्लिमों को इस एक तरह से टारगेट किया जा रहा है।
देखिए एक बात बताओ, मैं आपको दे तो रहा सम्मान, कर तो रहा आपकी इज्जत, और आप मुझे नफरत की दृष्टि से देखोगे तो अपमान तो होगा ही है जी। ये अपमान भरी बातें हो सकती हैं। अब से पहले कांवड़ यात्रा सदियों सदियों से चली आ रही, आ रही या नहीं आ रही, झगड़े फिसाद इक्का दुक्का हो भी जाया करें। दूसरी बात यह है कि कांवड़ में हम जैसे लोग जहाँ हैं, है जी, ज्यादातर हिंदू धर्म के लोग जहाँ हैं, मैंने भाई साहब सावन के महीने में कुछ मुस्लिम भी जाते देखे, मैंने मुस्लिम भी जाते देखे। और और सुनो भाई साहब, जब ये पवित्र रमजान का महीना चलते हैं ना, मैंने कुछ हिंदू रोजे भी रखते देखे, उन्हें क्या कहोगे आप? उसे क्या कहोगे आप? हिंदू भी रोजे रखते देखे, और भाई साहब मैंने मुस्लिम गंगा जी में नहाते भी देखे। और अगर आप इस बात को मेरे को झूठ समझो, आप चलियो मेरे साथ, मैं दिखा दूंगा आपको। तो ऐसी बात नहीं होनी चाहिए। मेरा कहने का मतलब तो यह है कि पवित्र त्योहार कोई भी हो, चाहे वो मुस्लिम का हो, चाहे वो क्रिश्चियन का हो, चाहे वो जैनियों का हो, चाहे वो हिंदुओं का हो, उसको बड़े प्यार और मोहब्बत के साथ में मनाना चाहिए और एक दूसरे का सहयोग करना चाहिए। अभी मैं पांच बार मैं अमरनाथ जी यात्रा पे गया, मैं इसी से बता दूं आपसे जुड़ी, वहां जितनी प्रसाद की दुकान है अमरनाथ जी में या अमरनाथ जी से अलग भी, या आप कटरा में आ जाओ या जम्मू में आ जाओ, वहां बहुत दुकान है मुसलमानों की, और वहां भी प्रसाद की दुकान बहुत है मुसलमानों की, और मुसलमान ही लोग वहां यात्रा करावे, घोड़े भी उन्हीं के हैं, और वो जो वो जो लेके चले ना, वो वो होती है एक वो जैसे डोली कहते हैं डोली, उसे भी मुसलमान भाई लेके चले हैं, खच्चर भी मुसलमानों के हैं, और भाई साहब वहां सारा सारा सामान ही मुस्लिमों का, तो वहां क्या, वो तो बहुत बड़ी यात्रा, अमरनाथ जी की भी बहुत बड़ी यात्रा है। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि इस टाइप की बातें धार्मिक अनुष्ठानों में नहीं होनी चाहिए, इनमें नहीं होनी चाहिए। वैसे आप देखो राजनीति नफरत की कर रहे करो, जो नफरत फैलाओ या भाई प्यार मोहब्बत फैलाओ, उसका फायदा भी होगा नुकसान भी होगा। फायदा तो यहाँ हो सके कि एक समुदाय जुड़ जाए, लेकिन लोग अब इतने बावड़े रहे नहीं। अब
मतलब इसके पीछे आस्था नहीं है आपके हिसाब से, राजनीति है।
अब बिल्कुल राजनीति है, बिल्कुल राजनीति है भाई साहब। अभी आप देख लो, मेरे से अलग बहुत लोगों की बयान आ रहे हैं जी। एक बात बताओ, एक समुदाय पर राजनीति नहीं की जाती विपिन जी, सर्वधर्म को जोड़ना पड़ेगा। जब एक बात बताओ, जब हमारी गवर्नमेंट का ये नारा है सबका साथ सबका विकास सबका सम्मान, तो उसमें तो कोई हिंदू मुसलमान की बात ही नहीं रही, उसमें तो सबका ही होना चाहिए।
और हम तो ये कहें, फिर भी आग्रह यही करेंगे कि नफरत को भगाया जा और मोहब्बत को जोड़ा जा। अब मोहब्बत किस तरीके से लगाओगे वो उनका काम
हम्म। मेरा सवाल आपसे ये है कि अगर कोई हिंदू मुस्लिम ढाबे पर भोजन कर ले या कोई मुस्लिम हिंदू ढाबे पर भोजन कर ले तो क्या उससे मतलब ईमान खराब हो सकता है?
है। एक बात बताओ, ये मुसलमानों के शादियां हो और बड़े जितने पॉलिटिकल लोग हैं मुस्लिम, उनके यहाँ शादियां हो तो वो उन, उनके रीति रिवाज से ही तो होते होंगे। शादी तो उनके यहाँ होती नहीं, निकाह होता है, निकाह कहते हैं उसे। उनके यहाँ दूसरा रूप है, हमारे यहाँ दूसरा रूप है। हमारे यहाँ फेरे हो, उनके यहाँ वो, वो दूसरा करामे है, उनके जो उलेमा है, तो उसमें नहीं हिंदू लोग जाते, वहां नहीं खाना खाते। वहां कौन कारीगर जा, हिंदू कारीगर भी जहाँ है, मुस्लिम कारीगर भी जहाँ है। और मैं एक बात और बता रहा, मेरी बात चुप जाएगी आपको, आपको भी बुरी लग जाएगी, कुछ और लोगों को बुरी लग जाएगी। और मैं ये कह रहा कि वो वेज उसको छोड़ करके, जहां वेज खाना बना जा, मतलब वैष्णवी खाना कह लो, उसे छोड़ करके और उनके वाले में घुस जा। हमने बहुत लोग देखे और हाँ हिंदू, और बहुत लोग जाते हैं हिंदू।
हिंदू।
क्या मुसलमानों की शादियों में नहीं जाते? क्या उनके कारीगर नहीं होते वहां मुस्लिम? क्या वो खाना नहीं बनाते? क्या उनके सारी सारी रस्में उनकी मुसलमान के हिसाब से ही तो, इस्लाम के हिसाब से ही तो बनती होंगी। और वहां बहुत लोग जहाँ हिंदू, और कितने ही मुस्लिम भाई हमारे यहाँ आते हैं शादी में, हम भी काट देंगे। देखो हमारे भी अब जब लड़की की शादी है, हम भी काट देंगे। बहुत मुसलमान भाइयों हमारा आना जाना है और हमारे खाने को बड़े आराम से, बड़े सुकून से, बड़ी मोहब्बत के साथ में खा के जा। और ऐसे ही ज, मतलब हमें ये भी नहीं लगता कि हमारे भाई मुसलमान भाई हैं। तो ये बिना मतलब की बातें हैं भाई साहब। रही धर्म की बात, ना धर्म किसी का तोड़ना चाहिए, ना किसी के धर्म पर उंगली उठानी चाहिए, और ना किसी को लज्जित करना चाहिए। किसी को अधिकार नहीं किसी को लज्जित करने का।
मतलब इस निर्णय के बाद आपको लगता है कि मुस्लिमों को एक तरह से लज्जित किया जा रहा है, उनका अपमान किया जा रहा है।
देखिए एक बात बताओ, जब कोई काम प्यार मोहब्बत के हिसाब से दूसरे समुदाय के लोग आपके समुदाय के लोगों को मोहब्बत बांटने का काम कर रहे, इज्जत देने का काम कर रहे हैं जी, एक पुण्य कमाने का काम कर रहे, और आप उन पे इस तरह का कोई कटाक्ष करोगे कि भाई ये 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 मुसलमान की दुकान है, ये हिंदू की दुकान है, आप हिंदू को क्या समझ रहे हैं? कुछ लोग हिंदू होते हुए भी तिलक तो लगा लें, लेकिन मदिरा भी पी लें, मीट का प्रयोग भी कर लें। तो मैं ये कह रहा, अगर इस टाइप का कोई निर्णय लेना ही है, फिर तो ये आब कबाब मीट मदिरा ये सारे देश में से ही बंद हो जानी चाहिए। आप दक्षिण में चले जाओ, बड़े बड़े लोग हैं हिंदू।
हम्म।
आप इधर पूरा पूर्वांचल में चले जाओ, बड़े बड़े लोग हैं पंडित, और सब यूज करें इन चीजों को। हालांकि
ऐसे तो कई हिंदू ढाबा संचालक भी हैं जो शराब भी पी लेते हैं और मीट का भी सेवन कर लेते हैं।
बिल्कुल करते हैं, सरदार हिंदुओं में नहीं आते, उनके ढाबों पे देखियो कितना मीट बनता है, बकरे भी बनाए, मुर्गे भी बनाए। भाई सरदार को, अरे मैं अपनी बात कर रहा, हिंदुओं की भी किन्हीं लोगों ने ढाबे खोल रखे, देहरादून में आप चले जाओ, सबसे ज्यादा ढाबों पे यही मीट मीट वाले खाने ज्यादा मिलेंगे, सादे खाने कम मिलेंगे। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि भाई जी इस पे तो किसी विशेष समुदाय को इस पे वो नहीं करना चाहिए।
हम्म।
अगर भाई एक ए, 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 एक जाति को या एक धर्म के लोगों को आप उन्हें उन्हें लेकर चलोगे इस बात पे, ऐसा नहीं है, क्योंकि आप किसी की जीभ का स्वाद नहीं रोक सकते। तो ये चीजें हैं।
चलिए, तो चौधरी राजकुमार घाटेड़ा जी को आपने सुना। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए Hindustan 24 के साथ। नमस्कार।